तू मेरे साथ है तू मेरे साथ है भाटिया अंटी को सब जानते हैं तो भाटिया अंटी ने 2002-2003 में सबसे पहले गुरुजी का स्वरू हमें दिया था और उनके बारे में बताया था तो तब हमें यकीन नहीं होता था आई रिखाए हैं हम जैसे यूशर री हम कहें डेते हैं कि कौन गुरु उग परेभी लोग होते हैं कई तो किसको मान रहे हैंगे कहरे हैं क्यू हम जाएं उनके पास हमें नहीं और विशवास होता था तो बिल्कुल को पता कीसे कीसे को करनेक्ट दरना है और वैसे इस जनम से नहीं हम तो कई जय मों से उनके साथ जुर हुए है कोई किसी गनेश-जी को मानती थी और मैं नहीं मानती थी कि मैं गनेश-जी के अलवा और किसी को एकसप्ट भी कर सकूंगे चाहे शिव जी उनके फादर है हिंदु धर्म के हसाब से पर फिर भी मुझे लगता था गनेश जी ही भगवान है और कोई भगवान नहीं है पर गुरुजी ने जैसे आंटी ने कहा हमारे सारे डाउट क्लियर करने हैं हमारे मन में कुछ नहीं रखते हैं वो सारे टाक्टिकल तरके दिखाते हैं मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ जब मैं गुरुजी से कनेक्ट हो गई तो मुझे उन्होंने ये भी बताया कि मैं ही यंदूज जी हूँ वो एक अलग सक्टांगे वो मैं बाद में बताऊंगी फिलहाल मैं यह बतादू कि 2002-2003 में बाटे आंटी जब शायद पुरुजी के साथ कनेक्ट हुए थी मैं यह को लेकर गलत भी हो सकती हूँ पर आई बिलीव यही टाइम था जब हमें यह सवरूप जब आंटी ने दिया था कि आप अपने घर में इसे अपने मंदिर में इस स्वरूप को रख लेना पर सम्हाओ इफ्स बट्स डाउट्स वो मन में चल रहे थे हमने वह स्वरूप को अंदर अलमारी में रख दिया हमने उसके बारे में फिर सोचा नहीं कि यह स्वरूप है अब हमें नहीं पता था क्यों स्वरूप का करना क्या है मंदिर में हमने रखा नहीं फिर 2006 October में जब मैंगलॉर में MDS करें और बाटियांटी ने जाना था उनको गाड़ी देने के लिए दिली से तो जैसे उन्होंने गुरूजी से आगया ली कि हम कुछ दिन आएंगे नहीं और हम मैंगलॉर जा रहे हैं बेटी के पास तो गुरूजी ने उनको कहा था कि तुम रुपते सबसक्राइब करें लुपते जाने का मतलब भातियांटी को लगा थी शायद ये हमें जैसे उनका जो भी फ्लान रहा होगा राजिस्तान वगेरा होल्ट करके कुछ टूरिस प्लेस जाने का तो उनको लगा कि गुरूजी तो सब जानी है तो उनको पता होगा कि हमारा ये क्या दिया ठीक है रुखते रुखते जाना उनका बॉंबे आने का कोई प्लान नहीं था और मैंगलोर जाना था उन्होंने सम्हाव वो कुछ रस्ते मिस कर गए कुछ रस्तों पर बहुत बुरे ट्राफिक जैंक्स में फस गए और सड़नली उनके दिमाग में गुरुजी ने आईडिया डाल दिया कि आप बॉंबे चले जाओ जब बाटी आंटी बॉंबे आई हमारे घर आई तब उन्होंने आकर बत तब उन्होंने देखा कि हमने वो गुरुजी का सवरूप अपने मंदिर में नहीं रखा हुआ तो वो तो गुरुजी की इतनी स्ट्रॉंग फॉलवर और उनको यह चीज थोड़ी खराब लगी होगी कि आपने सवरूप को कहां रखा हुआया अपने मंदिर में क्यूं नह तो हमने उनके हाथ में सुरूख दिया जो उनने बहुत पहले हमें दे दिया था आंटी ने वह सुरूख को हमारे घर के मंदिर में स्थापत किया उसके बाद आंटी ने बहुत सारे सचंग किये इतने सारे सचंग कि हमें टाइम का पता ही नहीं चला रात के चार बजे- सुन रहे थैं और साइsınız सुनते कोई कोई ऐसा सोर्स नहीं था कि सर्ट कई फ्रेगृन्स आइग गुरुजी कि फ्रेगर इस आती रही और आइंटी यह कहती कि नहीं देख म 내убेश mark है यहां पर है आपको faith रखनी है गुरुजी आपके घर हैं सुन रहे हैं यह सारे सत्संग आप एक बार चलो आपकी जो भी problems हैं देखो हम इनसान हैं हमें कोई शक्ती की कोई सहारे की जरूरत होती है जब हम किसी बुरे वक्त को काड़ रहे होते हैं और हमारे साथ भी कुछ ऐसा बुरा वक चल रहा था जिसके वज़े से हम लॉस्ट थे हमें नहीं पता था तो वह कहते हैं दूपते को तिनके का सहारा तो हमने सुचा चलो अब वो इतना कह रही हैं इतने सत्संग सुनाएं तो हम भी हो आते हैं एक बार गुरुजी के पास शायद हमारा काम बन जाए शायद ये प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएं तो 2006 ऑक्टोबर में जब वो मैंगलॉर चली गए फिर वो दिली चली गए मैं खैर मैंने अपना बीडियस कंप्लीट किया था 2001 में मेरे परसनल लाइफ में बहुत सारे इशूस चल रहे थी 2006 में मैंने सो तो बाटी आंटी अच्छली मेरी मासी लगती है तो मासी जी ने कहा कि मैं जब एम्स के रहे जाओं तो मैं गुरुजी से मिल लूँ तो एम्स के एक्जाम से पहली तो मेरा फर्स्ट वो ब्लेस्ट डे मेरे जिंदगी का सबसे करीबी दिन 11 नवेंबर 2006 जब मैं पहली बार गुरुजी से एम्पायर एस्टेट में मिलीघी. वो मोमइंट ही कुछ खास था आप सब जानते हो, मोमन जब आप गुरुजी को देखते हो, गुरुजी के औरहा को देखते हो आप भूल जाते हो कि आप कौण आपको नहीं समझ में आता कि आप कहां आगे एक डिवाइन पावर इतनी सुन्दर शक्ति इतनी गहरी शक्ति कि वर्ड्स में मैं बयान नहीं कर सकती पर जैसे मैं एंपायर स्टेक के बाहर पहुंची मासी जी खरिवी की बाहर तो मनें कहा जल्दी अंदर चलो गुरुजी कै मैं बाजिल्स में चलो तो मैं भागते वे गई मुझे नहीं पता था कि इसका मीनिंग क्या था गुरुजी क्याबिनेट पर बैठे वे थे मैंने मत्था टेका और भाटियांती ने उनको बताया कि यह मेरी कजीन की बेती है वंबे से आई है इसके लाइफ में कुछ प्रॉ जाएं समाधी लगाने के लिए कि मुझे नहीं पता था समाधी लगाना किसे कहते हैं मैं शरबत सुनते सुनते मुझे नहीं पता मैं कौन से वर्ल्ड में चलेगी एक ट्रांस जिसे हम कहते हैं कुछ अजीब सी दुनिया एक अलग ही दुनिया मुझे भगवान ने जैसे कोई केलाश परबत की दर्शन कुछ अलग अलग सी चीजें दिखाईं जो मैं बयान नहीं कर सकती बड़ बस मेरे आँखों में से आंसू निकले जा रहे थे उतना मुझे पता था कि मैं सिर्फ रोई जा रही कि मुझे ऐसे लगा निकिन फिर मैंने रिलाइज किया नहीं मैं रो ने रही पर ये तो कुछ अलग है जैसे कि अंदर से कुछ मेरे अंदर से कुछ निकल रहा है कुछ साफ हो रहा है कुछ अलग सी घटना हो रही है जो आज तक मेरे साथ कभी नहीं है और एक शबद मुझे मुझे नहीं यादे कुछ भी याद नहीं कौन से शबत जल रहे थे क्या चल रहा है? पंजाबी मुझे बहुत ज़्यादा आती नहीं बेंगा पंजावी इस्टिल बॉनन ब्रोट अप इन मूंबाई ये बहुत ज़्यादा पंजावी के सब कॉन्टाट नहीं आए था पहली बार शबत समझ रही थी कुछ शबत के मीनिंग समझी लेकिन जो सबसे जादा दिल के करीब लगा वो ये लगा कि तुम एक कदम गुरू के आगे बढ़ाओ गुरू तुम्हारे आगे सौ कदम बढ़ा के आ जाए और इसके पहले का थोड़ा करती थी कि मेरे पास तो कोई गुरू है नहीं और जो गुरू तीवी पर दिखते हैं वो तो वर्थ है नहीं तो मुझे गुरू कैसे मिलेगा और मैं गुरू को कहां डूंडू और मैं अपना जनम सार तक कैसे करूं और मुझे नहीं पता यह कैसे होगा मुझे भी गुरू चाहिए तो मैं तो मन में मांगती थी जाइब गुरु जी ने के बात सुनी ली थी तो कहते है ना गुरु खुद अपने शिश्य खुद ढूंबता है तो वैसे ही गुरु जी ने खुद मुझे अपने पास बुलाया मेरी कोई आउकात नहीं है कि मैं गुरुजी के पास गेती हुए नेक्स डे एम्स का एक्जाम था और इसमें भी एक सत्संग है मैं उस समय एम्स का एक्जाम जो देर नहीं जा रही तो बॉंबे में बोरिबली स्टेशन पर हम बेट कर रहे थे मैं और मेरे फ्रेंड्स कि हम पर्ष्चे में एक्सपर से ट्रावी कर रहे थे सु मैं अपनी हॉल्टिकेट एक्जाम के लिए जो चाहिए वही इंपोर्टन चीज भूलाए थी घर पर जल्दी-जल्दी में इसम में अपनी एक्जाम के लिए नहीं कर सकते वह भी एम्स के एक्जाम तो मेरे फादर को वो अगर हॉल टिकेट मुझे देने आना था तो उसके लिए 45 मिनट्स का टाइम चाहिए तो गुरुजी ने वहीं से प्राक्टिकल करना शुरू कर दिया वहीं से दिखाना शुरू कर दिया कि देखो यह हूं मैं अब होता यह है कि suddenly मेरे फ्रेंड्स मुझ हॉल टिकेट नहीं मैंने घर फोन किया मैंने का पापा मैं तो हॉल टिकेट भूल गई हूं आप प्लीज आजाओ ट्रेन को आने में सिर्फ बाइद रेल्वे श्यूल टाइम वह बारा बचके दस मिनिट पर बोरिगली स्टेशन टच करती है और तब बज़ेवे थे कुछ बारा मैं शायद कुछ मिनट्स कम थे तो फिर पापा ने बोला लेकिन तेरी ट्रेन में सो जाएगी या तेरी हॉल टिकेट में सो जाएगी नहीं हो सकता नहीं पापा यू ट्राइए तो पापा ने स्टाट किया वहां से हॉल टिकेट नूंडा पहले जाकर और हमें यहां स्टेशन पर खड़े हुए पता चलता है कि पश्चिम एक्स्प्रेस वेस्टन रेलवे हैस नेवर कमिटेट दिस लंडर ऐस पार इस माय नॉलेज गोल्स पर से उसे वहां से निकाला गया इस चक्कर में वह ट्रेन 45-50 मिनट्स लेट हो गई और यह ट्रेन जो कभी यह ट्रेन को गुरुजी ने पहले ही लेट तरा दिया ताकि मेरी हॉल टेकिप मेरे पास पहुंची और मैं जैसे मैंने कहा ग्यारा नमबर को जब गुरुजी के पास पहुंची वह समाधी में बैठी जो मेरे एक्सपियूंसे हुए विश्वास तो वहां से होने लग गया था कि हां गुरुजी तो हैं कोई बड़ी शक्ती हैं पर भगवान मानना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था क्योंकि मैं गनेश जी के चक्कर में थी अब मुझे यह गुरुजी को प्राक्टिकल करके दिखाना था ना कि देखो मैं ही मुझे सब कुछ तो मैंने एक्जाम दिया मैं बॉंबे आगी मेरा नेक्स्ट एक्जाम था अकेन ऑल इंडिया का जो कि 14 जैनुवरी को था उसके बाद हर संदे को एक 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 एक्जाम था जो मेरे MDS के लिए अलग अलग अब तो खेर नीट हो ग जैनुवरी में मेरा कोई ना कोई एक्जाम चल रहा है 14 जैनुवरी का एक्जाम था और मैंने एक्जाम का पेपर लिखने से पहले मनी मन सम्हाव प्रे कर लिया कि अगर कुछ हो सकता है क्या क्योंकि मेरे लिए ये डू और डाई सिचुएशन है मेरी परसनल लाइफ वैसे खराब चल रही है कम से कम प्रोफेशन तो मेरा आगे बढ़ा दू मेरा कुछ तो कुछ हो जाए क्योंकि मैं आज बीडियस प्राक्टिस तो कर रही थी मैं सैटिसपाइड नहीं थी डेंटिस मुझे कभी बनना नहीं था मुझे हमेशा से सर्जिन बनना था और MDS करके मैं स प्रोफेशन चूट गए हैं और मेरा तो पेपर बहुत अच्छा गया नहीं पूरे वस्ते मैं घर पहुंचते-पहुंचते रोते वे कि मेरा तो कुछ नहीं हो सकता और नेक्स्ट वीक मेरा महराश्रा से एटी था तो वो भी खराब हो जाएगा इस चक्कर में बहुत अच्छा में च्टोर करें रहा तो प्रेयुज रहा तो यह उतलर नहीं जाता इस बहुत बहुत रहा तो अच्छट रहा है तो कि मुझे बहुत बहुत आप सारा बोलाए है तो मिए था कुछ यह टारी श्ट वीकित करकरों। तो जब मुझे यह पता चला कि मैंने इतना वड़ा रांक चीव किया है मैंने तो क्या गुरुजी ने दिया था तो मैं पूरा अविश्वास में थी कि नहीं यह शायद गलत कुछ ट्राइप हुआ है या कुछ हुआ है क्योंकि एक तो मेरे साथ होना इंपॉसिबल है क्योंकि दुनिया माने की भी नहीं और मैं भी नहीं मानने को प्यार थी कि इतना होने के बाद आप इतने वड़े कॉंपुटिटिव एक्जांस में जहां पर आपके पास 14-15 सीटी होती है आप उसमें स्टेट टॉप कर रहे हूं इंपॉसिबल सो मेरे भूता मेरा भूता नहीं था भले मैंने हार्ड वर्क किया नहीं किया वो अलग बाद सो फिर जब मुझे लगा कि यह मेरा रांक ही नहीं तो मैंने दूसरे दो तीन फ्रेंट से चक्कर वाया है हाँ उन नहीं टॉक किया है चलो फिर मैं भागी भागी गनेश जी के मंदिर में और इतने में मम्मी ने भाटी आंटी को फोन करके कहा भाटी आंटी कहती है अरे त फिर से साल समझाना पड़ेगा किया अच्छा फिर हुआ यह कि उस्तर में महाशिवरात्री आ रही थी तो सम्हाव भाटी आंटी के कहने मुझे रगा हाँ चलो गुरुजी को थैंक्स तो बोलना बनता है अब मैं शिवरात्री है तो मैं जाती हूं दिली और गुरुजी को थैंक्यू बोलते थी तो महाशिवरात्री के एक दिन पहले जब हम एंपायर से गे मेरी ममा भी चलिए साथ में तो हम गुरुजी से जब मिल रहे थे तो मैं आगे थी भाटी आंटी के साथ में खेल उन्होंने बताया गुरुजी को इसके साथ एक मिरिकल हुआ है ममा ने उनके मत्था ठीका तो गुरुजी ने कह दिया कल्यान किया अब उस समय हमें नहीं समझ में आती थी सब की मिलें हमें लगा हां ये कुछ तो कहने के लिए कह रहे हैं फिर मेरी तीसरी मुलाकात गुरुजी से महाशिवरात्री के दिन पर हुई 2007 में अगें अवेरी प्रश्वरात जी के बाद हम बॉंबे के लिए निखले और फिर मुझे पता चला कि आल इंडिया का रिजल्ट आउट हुआ है जिसमें मैं पूरे रस्ते रोते रोते आरी थी और उमीद से कोई मतलब धूर जो तक कोई चांस ही नहीं था मेरा प्रैक करने का और मुझे ये गुरुजी ने ये प्राक्टिकल करके दिखाया कि अब तुम डाउट करना बंद कर दो मैं हूँ तुमारे साथ और मैं तुम्हें सब कुछ दूँगा सिफ तुम विश्वास रखो और उसके बाद देवस नो लुकिंग बैक मैं गुरुजी को बहुत मानने लगी और धीर इतना बड़ा एक बहुत बड़ा पस ड्रेइनिंग जिसको हम अपनी भाषा में डॉक्टर केते हैं कारबंकल जोकि जैनरली डाइविटिक्स में होता है और जैसे चाय की छन्नी होती है उतमें सारे पोर्स होते हैं जैसे पस ड्रेन होती है और विदाउट सर्जरी इतने मोटे पैड्स रखते थे ताकि वो पस गद्दे को ना खराब करते हैं इतना सारा पस निकलना और ममा की यजद कि नहीं मैं तो सवरूप नहीं हराऊंगी गुरूजी में ठीक करना होगा तो मुझे ठीक करेंगे और उस समय गुरूजी का सवरूप जो हमारे घर में था मुझे भी लगता था कि कुछ गुरूजी के फेस पर कुछ लाली सी और अ एक महासवाध ही लेकर गुरुजी की कम से कम ये परेशानी खतम हुए बिचारे जो अपने शरीर पर अपने भक्तों की परेशानिया लेते थे कम से कम उनको बहुत चीज अब नहीं करने पड़ते क्योंकि अब तो पहले भी उन्हें प्रोटेंट अम्निप्रेसंट थे अभी हैं लेकिन मुझे बड़ा बुरा लगता था कि हमें तब नहीं समझना भी जब हम ये कह देते हैं गुरुजी ये देख लो गुरुजी ये कर दो और गुरुजी अपने शरीर पर दुसरों की दुख दर्द ले लेते हैं एनीवे हमें नहीं पता था इसलिए हमने इस तरह स of me 2007 31st में और 30 में के बीच वाली रात मुझे ड्रीम दर्शन गुरुजी ने दिया उस दर्शन में ऐसा हुआ कि मैं गुरुजी को कह रही हैं गुरुजी मुझे आपसे कुछ बात करनी है तो गुरुजी कहीं जा रहे हैं गुरुजी सफेद चोले में थे और गुरुजी क जा रहे थे मैंने कहा गुरुजी आप कहां जा रहे हैं मुझे बात करनी है आज गुरुजी कहते हैं मुझे जाना है मैंने कहा नहीं गुरुजी सुन तो लो मैं क्या कहना चारी हूं क्यूं जा रहे हूं पहले बहुत बात सुना प्लीज सुन लो गुरुजी कहते हैं आया कि अजीब सा ड्रीम मुझे क्यों आया पर क्योंकि भाटिया अंटी ने बताया था कि जब गुरुजी का ड्रीम होता है तो गुरुजी साक्षात वहां होते हैं और आपको मंतरजाब करना हूँ मैंने वही किया 31 में मेरा पोस्ट ग्राजुएट कोर्स शुरू होने वाला था जो कि गुरुजी की ब्लसिंग से मुझे मिला जैसे मैंने आपको बताया रैंकिंग एन दिस दंट मिला पेहला दिन मेरा कॉलीज का पहला दिंग और मैं रस्ते में थी स्कॉलिज को पहुंचते हमारी थी भा अंति का फोन मेरी कि है पहते हैं गुरुजी को एस्क्रण ले गरिए रिषण प्रेह करो, वो बहुत खराब हालत में है और प्रे करो, हमें नहीं समझने आ रहा था कि क्या चल रहा है, मतलब मैं बॉम्बे में हूँ, मैं गुरुजी को जादा जानती नहीं थी, और मुझे नहीं पता था कि कैसे प्रे करो, किसको प्रे करो, जब महाराज खुदी भगवान है, मह अब मैं किसको प्रेकर, क्यों प्रेकर और क्यों खुद से ठीक नहीं हो सकते हैं और इतना क्यों उन्हें दुसरों की तकलीफ अपने शरीर पर ले ली कि उन्हें ये दिन देखना पड़ा हूं कुछ समझ में नहीं आ रहा था, खैर समाधी वाली न्यूस मुझे कॉलेज से घ जो emotions, जो outbreak था, जो हमें नहीं बता था ना कि गुरुजी ने शरीर छोड़ा है, गुरुजी ने हमारा साथ नहीं छोड़ा, क्योंकि उस समय तो यही सब को, I'm sure, सारी ओल्ड संगर जो है, यह चीज़ को मानेगे कि उस समय हम सब को यही लग रहा था, कि गुरुजी चले ग दिरे दिरे विश्वास बढ़ता गया, गुरुजी कहीं नहीं गए है, गुरुजी हमारे साथ हैं, फिर एक के बाद एक experiences गुरुजी ने दिये, for example, घर में गैस लीक हो रहे थी, और मेरी ब्रदर और ममा ने, इलेक्रिसिती का कोई भी अप्लाइंस, और इवन ट्यूब ल इतनी बड़ी लिकेश हो रहे थी, और ब्रदर ने लाइट बीच रात में, लाइट आउन कर दी, और गुरुजी कुछ नहीं होने दिया, और उस समय नहीं रियलाइस हुआ, यह गुरुजी का करिश्मा था कि कुछ नहीं हुआ, कि हम बॉम्बे में एक सच्चंग पे गए कि गुरुजी कहां कहां आपको बचा रहे हूँ, मैं अपनी मूर्खता बताओं, कि मैं हमेशा यह कहती थी, कि बॉम्बे में जब सच्चंग होते थी, मुझे सब तरह की सेवा दिया, गुरुजी ने, कि चंद में भी मैंने दंगर भी पेर किया है, सब सब तरह की जो पॉ कि मैं कैसे बूली, तब मुझे भाटे अंटी ने बताया, बातों में, अब जैसे गुरुजी कैसे कैसे प्राक्टिकली आंसर देते, भाटे अंटी को यह बात मैंने कभी नहीं बताई थी, बाइदर वे फोन पर बात करते करते, एक बार वो ऐसे बोल गई, बोलते बोलते, कि हम सोचते हैं कि हमें सथसंग शेयर करना होता है, लेकिन हम क्या सथसंग शेयर करेंगे गुरुजी ने कराना है, मतलब हमारे बात कुछ एक्स्पीरियंस होने चाहिए ना, यानि कि हमारे लाइफ में कोई प्रॉब्लम होगी, तब गुरुजी उसको ठीक करेंगे, तब तो हमारे पास सथम बनेगा, तो हम इतने मूर्ख है, मतलब हम प्रॉब्लम मांद रहे हैं, तो मुझे लगा है, हाँ, बात तो सही है, लेकिन फिर भी, मुझे अपनी प्रॉब्लम्स के बाद, अब मुझे ऐसा लगा है, गुरुजी, कोई न, आप मुझे प्रॉब्लम देते हैं, तो ये सोचो, गुरुजी आपको एक opportunity दे रहे हैं, अपने सबसे ज़्यादा करीब रखने का ये chance दे रहे हैं, प्रॉब्लम से क्या डरना, positive attitude हमेशा गुरुजी हमेशा बोलते थे कि positive रहो, अब अगर कोई problem आती है, इसी भी तरह की problem आती है, आप ये सोचो, ये पर मैं सच में बता रहे हूं, अपनी life के experiences है, जब भी मैंने पहले नादानी को गुरुजी से कभी कुछ मांग के कोई प्रूज लिया है, वो हमेशा मुझे दुख दे कर गई है, इसलिए मैं ये कहना चाहूँ लिए कि आप कभी भी कुछ मांगो मन गुरुजी से, तो सिर आपको Google पे भी मिल जाएगा, this is not related to Guruji, बस एक भगवान का एक message है, जो मैंने ये बहुत पहले बच्पन में पढ़ती थी और सुनती थी, कि जब हमारे, जब एक एक बंदा होता है, और जो अपनी life की journey को पीछे मुड़कर देखता है, तो उसे दिखता है कि उस दो पैर के निशान साथ में चल रहे हैं, दो जनों के पैर के निशान, उस दीच के सैंड पर साथ में दिख रहे हैं, लेकिन suddenly वो देखता है कि जब उसकी life के, मतलब वो life देख रहा है, तो उसको दो निशान देख रहे हैं, उसका खुद का है, और एक साथ में उसके भगवान चल रह आप मेरे साथ थे ने, तो भगवान ची उसको कहते हैं कि आप देखो, उस समय सिर्फ मेरे पैर के निशान थे और आपको तो मैंने गोद में धारन करकर रखा हुआ था, वैसे ही हैं गुरुजी के फंडे, गुरुजी भी वही करते हैं, प्रॉब्लम में गुरुजी हमें बच्चे की तरह बिठा लेते हैं, इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं और उस समय वो आपको एक चांस दे रहे हैं सबसे ज़्यादा नाम स्मरंड करने का, यह चांस को मत गवाईए, हमेशा यह सोचिए, मतलब यह यह नहीं कह रहे हुँ, आप प्रॉब्लम मांग के लो, यह भी नहीं मांगना, यह गुरुजी से कुछ मांगना ही नहीं, गुरुजी को तो मानना है ना, ना प्रॉब्लम मांगना है, ना सुख मांगना है, कुछ मी मांगना, गुरुजी को सब पता है, उनको क्या कब देना है, हमें नहीं पता के हम किछले जन्वों क्या करके आएं या आगे हमारे सब क्या है अपनी जिन्दगी की दोर हमें उनके हाथ में सौंते नहीं चाहें एक और सब्संग मैं करना चाहूंगी जो फिल्हाल मेरे ब्रदर की चोटी सी बिटिया है जो 27th कोई दो साल की हुई है मेरी भाबी को प्रेगनंसी के टाइम पर ब निसक्राइज हो चुका है तो हमें नहीं उमीद थी कि इस बार भी ये बेबी बॉन होगी और अब हम तो इंसान हैं इंसान की तरह सोचेंगे हमें लग रहा था हम नेगेते बोगे और फिर आशा की किरन हमारे गुरुजी कहीना कहीं से दर्शन देते हैं कहीना कहीं से पर यहां पर बॉम्बे में स्टिकर लगी हुई गाड़ी बहुत मुश्किल से लिखती है तो हमें यह लगता है कि कहीं न कहीं गुरुजी हमारे साथ है तो यहीं हुआ कि भावी की प्रेगन्सी बहुत जादा पेइनफुल थी बहुत कॉम्प्लिकेशन्स थे लेकिन इतनी संदर इतनी प्यारी से बितिया जो कि इतनी इंटेलिजन भी है यह गुरुजी की ब्लेसिंग है बिल्कुल गुरुजी की ब्लेस्ट चायर्ड है और इसके अलावा अम्रित जो हम बोते हैं गुरुजी के स्वरूप में अम्रित वर्शा होती है तो हमारी घर में जो एक बहुत बड़ा सा गुरुजी का स्वरूप वह भी हमें मांगा नहीं था बंबे के किसी सब्संग में एक अम्तल ने ऐसी मुझे कह दिया आंटी आपके मतलब में जे लिए तो बहुत खुशी का दिन था कि में बिना मांगे गुरुजी ने इतना बड़ा स्वरूप दे दिया और मैं सोच भी रही थी कि गुरुजी का स्वरूप हमने जब नए नए बंबे में सच्छंग शुरू हुए थी तो हमारे घर में जब गुरुजी का सच्छंग होना था तब एक संगत है भरत कपूर अंकल जो कि अब बंबे में नहीं है वो फिल्म लाइन्स रिलेटेड है तो सच्छंग बारा बजे शुरू होना था संडे आफ्टर्मून्स को हम रखते थे पहले कुछी संगत होती थी तो महिने में एक संडे होता था तो जैनरी में बारा जैनरी को हम ने घर में सच्छंग रखावा था और वो अंकल पॉने बाराबजे घर आगए और उन्होंने आते ही कहा कि यहां गुरू जी का सच्छंग हो रहा है तो मैंने कहा हां जी अंकल प्लीज आये तो ठीक है वो आके ध्यान में बैट गए जब यूजूली जैसे हम करते हैं हमने शबद सुने फिर उसके बारमन तुजाब हुआ आरती हुई सच्छंग शेरिंग जब हो रही जो कहा वो सुन कर तो बिलकुल रॉंगते खड़े हो गए अंकल ने कहा कि कल रात को मैं सू रहा था और मैं जैनरली सच्छंग में जाता नहीं हूँ या तो मैं बड़े मंदर जाता हूँ यह संगत यह सुन रही है कि यह मानती है कि समाधी लेने के बाद कैसे क्या प्लीजी अब भी है और हमेशा रहेंगे हमारे साथ पहले भी है और ब्लेस करते रहेंगे हमें तो वो अंकल ने क्या कहा कि पौने 12 बजे कल रात को मैं सो गया और 12 बजे जब मेरी जैसे किसी ने थपण मारकर मुझे जगाया नीम से तो मैंने लेखा कि गुरुजी ख़ड़े वो अंकल भरत कपूर अंकल ये नरेट करें हमारे घर में सत्संग के टाइम पर कि गुरुजी आये और गुरुजी ने कहा कि तू सत्संग में नहीं जाता मुझे नहीं पसंद आता कि तू सत्संग में नहीं जाता तो अब कल जो सत्संग हो रहा है मलाड में जो हमारा घर है मलाड एरिया है बंबे में उधर है तो कल जो सत्संग हो रहा है मलाड में मैं जाने वाला हूँ और तुझे वहाँ आना है तो अंकल ने गुरुजी को कहा जी गुरुजी मैं जरूर चला जाओंगा तो वो अंकल जब घर आई और समाधी में बैठे और जब सचंग खतन उनने ये शेयर किया आप मानोगे नहीं कितनी बड़ी खुशे की बात है कि जैसे गुरुजे खुद बुलवा दिया कि मैं वहाँ जाने वाला हूं और तुझे जाना है यानि कि गुरुजे साथ आते हैं सचंग में हमारे घर भी आई तो इतनी खुशे की बात होती है जब कोई संगत ऐसे आपको बताती है कि आप से एक प्रूफ एक प्राक्टिकल जैसे गुरुजे ने कहा गुरुजे कहां कोई प्रबचन तो होता नहीं था तो गुरुजे यह प्राक्टिकल करके दिखाते हैं जो कि आज उशा आंटी का जो यह था जो बचन जो उन्होंने भी हमें बताया यही मतलब निकलता है कि गुरुजे हर चीज़ हमें करके दिखाते हैं और ऐसे मैं मेडिकल बैक्राउंड की होने के वज़े से हमारे माइंड में यह सुपरस्टेशन और यह सब नहीं होता है तो गुरुजे कहीं न कहीं तो जानते थे कि जब मैं साक्षाद दर्शन नहीं दूँगा तो यह मालेगी नहीं तो उनके चोला छोड़ने के पहले यह शायद उन्होंने मुझे बुला लिया और दर्शन देकर यह दिखा दिया कि देखो मैं हूँ और मैं ही हूँ और कोविद के टाइम्स में जैसे हम सब ने देखा बहुत सारी समस्य आई आई हेल्थ प्रॉब्लम्स, फिनांशल प्रॉब्लम्स, गुरुजी की असीम कृपा हमारी फामिली पर रहे थी, दोनों ही वेव्स जो गई हो, बिल्कल स्मूथली चले गई, फिनांशली या हल्थ वाइस हमारी किसी भी फामिली में बर कोई प्रॉब्लम नहीं आई, कोई कमी छोड़ी गुरुजी ने, जिबकि हम काम छोड़कर घर पे बैठे वे थी, लेकिन पैसों की कोई कमी नहीं आई, और गुरुजी ने इस तरह से सब किया कि पेरेंट्स को कोविज हो जाएगा, इस डर से, मतलब हम अगें, इंसान हैं, ifs and buts करते हैं, मैंने अपनी प्रैक् जोड़ रखी, पर जो होना था तो इन्फेक्शन होना था, पेरेंट्स को भी कोविज हुआ, तो भी उन्होंने इतने हलके से सिंप्टम्स में उसे टाल दिया, कि वलकुल ये कोई प्रॉब्रम में नहीं होगा, और उनकी जद्धी हम वाक्सिन नहीं लेंगे, गुरुजी जो भी स्ट्रेइन आई, जो भी हलकी फुलकी स्ट्रेइन आई, कि उनको इम्नुनिटी भी मिल गई विदाउट वाक्सिनेशन, और उनको हेल्थ में कुछ फरफ नहीं पड़ा, जब गुरुजी ने प्रैक्टिकल हर चीज करके लिखाई तो यह बिलकुल साफ है कि गुरुजी कितने मॉर्सिफुल है, लेटिस्ट मैं आपको बताओं, मैंने MDS का जो सचन तो किया आपको, उसके बाद भी गुरुजी ने मुझे और आगे बढ़ाया, गुरुजी ने म मुझे पीएच्डी भी कराई, अब सिचुवेशन ऐसी की, कि 2017 में पीएच्डी का एक एंडरेंस एक्जाम होना था, उन्क्रेट अनॉइड हमने एक उनिवर्सटी है, गलको क्या जिवर्सटी, बिना किसी परपरेशन के, जिस्ट वेंट, कि मुझे पता नहीं, करनी भी थ एक जो है करनी ही है, ऐसा मेरे मन में कुछ नहीं ता, क्यूंके अब मुझे पता है जो देना, पहले तो मैंने मांगा था, लेकिन अब मैंने मांगा नहीं, अपकी बार मैंने बुला ठीक है, एंटरेंस पास होगी तो ठीक है, गुरुजी ने करा नहीं हो कि तरा लेंगे, नहीं करा नहीं कि तरा आएंगे, कोई बात में. मैं तो casually जाके एंटरेंस अपियर करके आ गए, और शाम को मैंने अपनी फ्रेंड है, जोती आंटी देली में उती संगत है, तो उनके साथ उनके घर गई, और फिर बड़े मंदिर गई, और वहाँ पर ये भी एक सत्संग है, वहाँ पर गुरुजी ने उस दिन बड़े मंदिर में, लंगर में, करेला खिलाया, 2017 में 4 फेबरी की बात है, मेरी इंटरंस एक्जाम के बात की बात है, अच्छा, उस समय गुरुजी ने जब ये कह रखा था, कि कोई जोतशी वागेरा के चक्रों में मत पड़ा, मैंने नहीं, तब सिर्फ मैंने जब से वो एक बुक की, जो पुरुजी की एक सुक्मनी आंटी ने जो बुक की थी, उसके अंदर जितनी सारी बातें थी, मैं अपनी लाइफ में अमल करना शुरू हो गए थी, तो मैंने आस्ट्रोजर्स को मानना ठोड भी रहता, बट बाइदे वे कहीं पर मैंने ये पड़ लिया कि मेरी लाइफ में कोई ऐसी बहुत बड़ी ब्लड रिलेटेड और ब्लड सेल से रिलेटेड कोई बहुत बड़ी बीमारी, जो कि इंक्युरिबल होगी, कि वो मुझे पड़ुरी, that was fourth month from my birthday, वो मुझे होने बाइब, so back of the mind, कही ना कही ये चल रहा था, फिर मैंने सोचा, ठीक है, Guruji है, मुझे क्या करना, हो जाएगी हो जाएगी, जो करना होगा, जितनी life लिखे होगी, कर लेंगे, कोई बात नहीं, फिर PhD भी है, सब कुछ सौप रखा था, Guruji के पास, कि मैंने कुछ नहीं, यह decide नहीं किया, कि मुझे जाकर मैं यह क्या नहीं करता है, incurable disease, सोच के कही न कहीं मन तो हिल जाता है, हाँ, इंसान हो, मैं भी इंसान, मेरा भी मन हिला, मैं यह नहीं कहूंगी, कि मैं बिल्कुल विचलिप नहीं हूँ, पर फिर मैंने सोचा, अब बड़े मंदिर जा ली हो ना, Guruji संभाल लेंगे, वैसे यह एक भी बात है, कि जब मैं, मेरी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े काम, बड़े मंदिर जाकर ही बनें, यह एक बहुत बड़ा connection है, कि जब भी काम अटके, तो बड़े मंदिर गुरुजी बला लेते हैं, और वहां से काम बनना शुरू हो जाता है, तो पिएजडी का इंटरंस ग्जाम था, शाम को बड़े मंदिर गई, अब यह बिमारी वाली जो बात थी, कि शायद कुछ होने वाला है, वह भी करेला खिलाके गुरुजी ने पहली खून साफ कर दिया, तो वह भी क्लियर हो गया, इसके अलावा, जब पिएजडी में कुछ कॉर्स वर्प नाम की चीज़ होती है, जिसमें आपको कुछ समय, जैसे आप पार्टम पिएजडी करते हैं, कुछ समय आपको युनिवर्स्टी में कुछ लेक्चर्स अटेंड करने होते हैं, तो में के महीने में दली की गर्मी, हम बॉम्बे वालों को उतनी गर्मी नहीं होती, महसूस और बर्दाश कि जतनी दली वाली होती है, तो आदत नहीं है उतनी गर्मी की और एक हॉस्टल में रहना, भले ऐसी हॉस्टल है जो भी है, पर कहीं न कहीं यह कॉलेज में जहां मैं कोट्वा कर रहे थी, तो मुझे वो सुकून तो नहीं था जो बॉम्बे में था, बट ऑफकॉर्स बट गुजी में शॉर कि वो सारी चीज़ें अपने आप ठीक कर लेते हैं, तो तो माई सुर्प्राइज, जस हॉस्टल में मैंने अकॉमडेशन ली होती, उस हॉस्टल की एक तरफ गुज़द्वार था और दूसरी तरफ बिल्कुल लगके शुर्जी का मंदिर था, तो गुज़जी इस तरह से ब्लैस करते हैं, हर चीज में गुज़जी का प्रेज़न्स होता है, जब मैं कोर्स कर रहे थी तब भी मेरे डाउट्स थे, कि तू क्या कर रही है, क्यों कर रही है, प्रेज़दी करना ज़रूरी है, क्या वहां तेरी प्रेक्टिस है, और तू बीज दिन दिल्ली आके बैठी हुई है, वहां तेरे पेशन्स है, बीज दिन का लॉस, बीज दिन की प्रेक्टिस खतम, ये करना ज़रूरी है क्या, और फिर गुरुजी आंसर देते हैं और फ्रैक्टिकल तरके दिखाते हैं वो सारी चीज़े स्मुख्री निकल गी और आज सिचुएशन ऐसी है कि मेरी पीएजी की थीसिस भी सब्मिट हो गई और मंदिर बंथ था इतने टाइम पर जब मैं पीएजी की थीसिस प्रमिट करने गई तब से बड़े मंदिर दो दिन पहले से फंक्शनल हुआ मुझे दर्शन करने का गुरुजी ने मौका दिया और मैं जतनी बार इस दौरान 2017 से 22 दो साल तो लॉकडाउन के चकर में मंदिर भी बंथा लेकिन उसके आजपास पीचपी में गई तब मुझे सम्हाव बड थी से सब्मिट होना था उसके एक दिन पहले गुरुजी में मंदिर ज़रूर बिलाया तो बहुत सारे बिगड़ेवे काम गुरुजी ने बनाए हैं लाइफ में और ऐसी ऐसी एक्सपीरियंसे दिये हैं बट कुछ परस्नल एक्सपीरियंसे हैं जो मैं इस प्लाटफॉर्म पर अभी नहीं शेयर कर सकती बट येस गुरुजी अगर आप एक दोस्त की तरह रखो अपने हर रश्टा आप रख सकते हो गुरुजी के साथ हर रश्टा आप चाहे उन्हें मा समझो फादर समझो एक दोस्त समझो जंदिगी का लाइफ पार्टनर समझ लो जो समझना है आप गुलूजी को समझ लो और एक एक श्रद्धा रखो और जैसे मुझे तो गुलूजी ने समाधी लेने से जस्ट एक दन पहले जैसे मेसेज गिया था श्रद्धा रखो और श्रम करो आप सब भी उतनी फेथ रखेंगे और रखते होंगे क्योंकि गुरुजी बहुत जादा मर्सिफल है और इतना इतना जैसे शिर जी हैं भोले नात हैं थोड़ा सा उनको प्यार कर दो और वो इतना जादा आपको प्यार करेंगे जैसे मैंने कहा जब मैंने फर्स टाइम का मेरा जो मुझे याद है एक शबद जिसमें ये आता है कि तुम एक कदम बढ़ाओ वो सौ कदम आपकी तरफ बढ़ाएंगे सच में बुरजी बहुत प्यारे हैं बहुत सादा अपने संगत को प्यार करते हैं गुरू परिवार ही सचा धन है और बहुत helpful है मैंने कहीं सच्चन तुने हैं जिसमें घर वाले नहीं काम आये, लेकिन गुरु परिवार काम आया, मेरे खुद के साथ लाइफ में कुछ ऐसे किस्ते हुए, जिसमें घर वाले काम नहीं आपाई, पर गुरु परिवार के सदस्थ से थे, जो संगत थी, जो हमारे काम आई. एक सदसंग और मुझे याद आता है, कि गुरु जी कहीं नहीं गए है, गुरु जी हमारे बीच में है, एक आंटी का सदसंग था कि बहुत फेंटली मुझे याद आ रहे है, I'm sorry अगर उसमें मैं कोई भूल जुब कर दू, कि एक आंटी बहुत रात को आटो रिक्षा से कहीं जा रहे थे, अपने घर जा रहे थे, और suddenly वो आटो रिक्षा वाले ने कुछ अजीब सा बिहेव करना शुरू कर दिया उनके साथ, और अंधीरी सी साड़क पर उनको पहीं, कहीं, ऐसी जगह लेकर जानी लगा, जो उनके लिए रिस्की था, सड़नली आटो रिक्षा वाले ने रेडियो मिरर में देखा, और उनसे गुरू जी नजर आए होंगे, तो वो रस्ता जो गलत दे जा रहा था, और सड़नली फिर वो सही रस्ते पर आगया, और जब आटी को सेथी घर पहुचा दिया, और आटी ने कहा, तुम तो मुझे बहुत गलत रस्ते पर लेकर जा रहे थी, फिर सड़नली तुम ने ये किया किया, तो और रिक्षा वाले ने उनसे कहा कि, मैंने देखा कि आपके साथ एक पज़रूग से इंचान बैठे वे हैं, जो कि, जिनके से पर बाल नहीं थी, और उनने सड़नली कहा कि, तु ठीक से उसे घर पहुँचा, अब मुझे पर लेंग दिखाए दे रहें, वो आपके साथ में आये थे क्या, मुझे ध्यान नहीं कि आपके इस प्रक्षा में बैठे थे क्या, और अब नहीं है, तो ऐसे ऐसे प्राक्टिकल हैं गुरूजी के साथ, कि हमें नहीं पता होता कि परसिंद कर्मा हमें बचा लेते हैं, सिर्फ पांच या दस परसिंद कर्मा हमें भोगने होते हैं, हम मानिये इतने ज़्यादा blessed souls हैं, कि जो गुरूजी, महाश्रीजी की शर्म में हैं, इससे ज़्यादा हमें सिंदगी में आपके चाहिए क्या, धन दौलत इत्यादी आता है, जाता है, लेकिन गुरूजी ने जो हमारे कर्म काट के अपने चल्मों में रखा हुआ है, इस तो बढ़ी वाग कौन सी ड्रैसिंग हो सकती है, आप ज़रा सोच कर देखे, कई बार ऐसे होता है, कि हमें पता भी नहीं होता, कि कौन से कर्म कर्म काट जाते हैं, अनेको अ पता है, जब मैं ऑपरेट कर रहे होते हैं, तो मैं नहीं ऑपरेट कर रहे होते हैं, तो मुझे ये पता है कि गुरूजी मेरे थ्रू काम कर रहे होते हैं, मैं तो एक मीडियम हूँ, मुझे ये एहसास कोता है, कि हात मेरे नहीं चल रहे होते हैं, गुरूजी चला रहे होते तो बिल्कुल जैसे गुरुजी कहते थे, one-to-one connection करिए, surrender करिए, गुरुजी हमारे साथ थे हैं और हमेशा रहेंगे, please have faith, जै गुरुजी. जै गुरुजी महराज, प्रिंको अंटी आपने बहुत blissful divine संगत शेत की है, गुरुजी परिवार के साथ, बिल्कुल ठीक messages मिले हैं, कि मैं practical करके अना हाँ, जी अंपर, गुरु संगत ही असली परिवार है, बिल्कुल सही वचन, सही रूप में संकर के थुरु गुरुजी के लवाते हैं, और मैं ज्यादा ने बोलते हुए, पूजा कपूर अंटी को request करूँगा, please unload yourself, पूजा अंटी. अंकर, एक, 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 सिर्फ experience, आज सुबह करी experience, मैं, sorry, मैं interrupt कर रही हूँ. अंटी, पीज गोएड, जया गुरुजी, हम ये कहते हैं कि गुरुजी अपने भक्तों को निंबू की तरह निचोडते हैं, वो हमें test करते हैं, जरूर करते हैं, पर मेरे case में ये भी कहूंगे कि मैंने, I'm sorry, but I should confess this on this platform, कि मैंने गुरुजी को बड़ा test किया है, मतलब, कोई भक्त भगवान की परिक्षा लेता है, लेकिन कोई भगवान की परिक्षा लेता है, क्या? मतलब, मुझे नहीं पता, पर मैंने हमेशा गुरुजी को test किया, हमेशा गुरुजी को ऐसी तरह से टेस्ट या जिस्ट वांट गिव एग्जांट मैं फिल्हाल बॉंबे में नहीं हूं पामिली के साथ एक आउटिंग के लिए हम थोड़ा बाहर आए वे थे और सदंडी एक बंदा मेरे सामने आता है और कई सत्संग हम यह भी सुनते हैं कि बुरुजी किसी भी रूप हमारे सामने आते हैं तो कई बार यह ऐसा होता होता है कि कई फेक लोग भी आते हैं हमारे सामने और हमें लगते हैं अब यह बन्ता मेरे face reading करके कई === बिल्कुल कहते हैं कि आपको यह करना चाहिए मुझे है क्या सिरियूस के लगने लगा कि कHHH आप मुझे यह सब क्यों बता हुआ तो कहता है कभी-कभी उपरOTH Aww और वो फिए यह जब कहने लगा कि तुम्हें यह ऑम जOhrenamental therapist रेख और AH Norm पर सब्व Automine आया कि गुरुजी ने हमें ये अंदर विश्वासों से दूर रहने के लिए आप जानेंगे पहले पहली चीज मेरे मुझसे निकली ये मैं जिनको मानती हूं उन्होंने मुझे मना कर रखा है मैं ये सब नहीं करेंगी आप ली जाएए मुझे नहीं सुनना ही सकता और मेरे गुरुजी सामने खुदाय थे I seriously don't know कुछ टेस्ट पका लिया मेरा आज सुवेट तो मैंने सिर्फ यही कह दिया कि मैं जिनको मानती हूं ये सब नहीं मानते मैं नहीं करूंगी ये सब तो I don't know if I was right or wrong but ऐसे मैंने गुरुजी की भी बहुत बार परिक्षा लिया है एक और सथ समझे याद आरा है कि हम स्वरूप में अमृत जो मैंने कहा ने जो घर में जो भाट्यांटी में जो स्वरूप मंदिर में लगाया हुआ है उसमें भी अमृत वर्शा हुई है मेरे यह स्वरूप मेंने अमृत आया और सदन ही जब सथम होने वाला था मंमीने क nasal का की यह वाला सवरूप आप में लिक तो तो já आप मानो के नहीं गुरुजी इतने मजाकिया हैं कि गुरुजी ने उस स्वरूप में से अमरत खटा दी उस दिन बिल्कुल उस वरूप में अमरत नहीं दिख रहा था और जब सथसंग खतम हो गया उसके दो टीन दिन के बाद फिर ममी ने कहा कि ये फ़रूप में अमरत कहां से आ गया मतलब गुरुजी आखी बहुत अच्छे से टेस्ट ले रहे होते हर पल तेरा शुकर मनाम दिन रहन तरे गुणगाम तेरी चर्णों की धूली को मैं सिर्मास तक इसे लेगाम तुझे बहुत अच्छे बहुत अच्छे से लेगाम